आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। और आप सभी लोगों को सबसे बड़ा अपडेट देना है और एक सवाल भी आप सभी लोगों से पूछना है जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। जैसे कि आप सभी लोगों को मालूम है कि कल आपका जो है इंटीमेशन लेटर जो है आया और कल दोपहर के बाद से वो गायब हो गया, तो रात भर नहीं हुआ। सुबह जो है वो भोर के समय में जो है वो ओपन होना शुरू हुआ है। जो मैंने सुबह आपको बताया है कि अब जो है इंटीमेशन लेटर जो है आप डाउनलोड कर सकते हैं और अभी जो जो बच्चों ने डाउनलोड नहीं किया है वो सबसे पहले जाकर डाउनलोड करें। और जो सवाल है वह यह है, क्या आपके कॉलेज बदले हैं कि नहीं बदले हैं? कल जो बच्चे पहले राउंड में डाउनलोड कर लिए थे, मतलब सुबह वाले समय में जो बच्चे कल अपना लेटर डाउनलोड कर लिए थे और अभी डाउनलोड करने के बाद क्या उनका लेटर में नेम जो है चेंज आ रहा है कॉलेज का या वही कॉलेज आ रहा है, या आप सभी लोगों के ऊपर डिपेंड है। आप सभी लोग इस वीडियो के नीचे मुझे कमेंट करके बताइए क्या आपके कॉलेज चेंज हुए हैं कि नहीं हुए हैं। ऐसे मैं आपको बता दूं कि अभी तक जो है मेरे यहाँ केवल दो बच्चों ने कॉल किया है और वो दोनों बच्चों ने बोला है कि सर मेरा कॉलेज जो है कल मुंगेर था और आज मुझे समस्तीपुर दिख रहा है, तो ये चेंज उनको दिखा है। तो क्या यह बात सत्य है या गलत है, ये आप मुझे बताएंगे। ऐसे बच्चों ने बोला है तो ये बात सत्य है, मैं भी मानता हूँ। और ये बात कही जा रही थी कि कल कॉलेज कुछ चेंज होंगे, लेकिन क्या कोई ऐसे बच्चे भी हैं जिनका कॉलेज जो है कल दिखा रहा था और आज जो है उनका कॉलेज नहीं दिखा रहा था? तो आप सभी लोगों मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्या आपके कॉलेज चेंज हुए हैं कि नहीं हुए हैं। ऐसे मैं आपको बता दूं कि जिन बच्चों ने अभी तक अपना डाउनलोड नहीं किया है लेटर, वो जाकर डाउनलोड लेटर कर ले, क्योंकि अब जो है आपका साइट जो है पूरी तरह से वर्क कर रहा है और अब आसानी से जो है आप डाउनलोड कर सकते हैं। रही बात कटअप को लेकर, तो कटअप में कोई परिवर्तन नहीं होगा, कटअप आपका वही रहेगा। मे बी कॉलेज चेंज हो या <clears throat> जिन बच्चों का नंबर ज़्यादा है मे बी उनको कॉलेज अलॉट हुआ हो, लेकिन मैं आपको बता दूं कि अभी तक जो है बोर्ड की तरफ से कोई सूचना जारी नहीं हुआ है। बोर्ड अंदर ही अंदर कोई चेंज कर दे वो अलग बात है, लेकिन कुछ ना कुछ जरूर बताएगी। तो इंतजार है बोर्ड की सूचना का। ऐसे अभी तक जो है दो तीन बच्चों ने कॉल किया है और बताया है कि मेरा चेंज हो गया है, लेकिन चेंज होने का मतलब ये नहीं कि उनका कॉलेज हट गया है, कॉलेज सिर्फ चेंज हुआ है, मतलब पहले कुछ और था और अभी जो है कुछ और हो गया है। तो यह सवाल जो है उन बच्चों के द्वारा दिया गया है, तो मैंने सोचा कि आप सभी लोगों से पूछ लूँ। और कल भी रात में आप सभी लोगों के द्वारा यह प्रश्न जो है बार बार जो है उठाया जा रहा था कि मेरा कॉलेज क्या कल चेंज हो जाएगा या जो मुझे आज मिला है कॉलेज वो कल हट जाएगा। तो ये सब लोग आप लोग मुझे बताइएगा। ऐसे मैंने अभी चेक किया है दो तीन बच्चों का, तो उनका तो चेंज नहीं है, लेकिन कुछ कुछ बच्चे अभी मुझे अभी भी मुझे कॉल मैसेज कर रहे हैं। मैं यहाँ पर स्क्रीन पर दिख रहा है उनका मैसेज, तो अभी भी जो है उनका मैसेज चल रहा है। तो अभी भी बच्चे मैसेज कर रहे हैं कि मेरा चेंज हो गया है। मैं आपको अभी दिखाऊंगा, आप टेंशन नहीं ले इसके बाद वाले वीडियो में।
अभी मैं इकट्ठा कर रहा हूं कि क्या ये बात सही है कि गलत है, या आप सभी लोगों से पहले पूछ लूं। तो जरूर आप सभी लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे क्या आपका कॉलेज चेंज हुआ है कि नहीं हुआ है। अगर चेंज हुआ है तो आप मुझे कमेंट करें, अगर नहीं चेंज हुआ है तो भी मुझे कमेंट करें। और अगर चेंज हुआ है तो क्या आपको कॉलेज दूसरा अलॉट हुआ है कि आपको कॉलेज दिया ही नहीं गया। सवाल यह बात का है, मान लेते हैं कि कटअप में कुछ गड़बड़ी हुई है, कुछ बच्चों को नहीं मिला है, लेकिन जो कल बच्चों को आवंटित कर दिया गया था उन बच्चों को क्या आज वो हटा देंगे वहां से, या क्या उनको दूसरी जगह ट्रांसफर कर देंगे? तो अगर कहीं दूसरी जगह देते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हटाते हैं तो दिक्कत हो जाएगी। अब कल वाले बच्चे तो खुश होंगे बेचारे कि मेरा कॉलेज मिल गया, और अगर आज उनका हट जाता है तो कितना निराश होगा। तो ये बोर्ड जो है इस तरह से नहीं, खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। देना है भाई तो एक ही बार दे दे, नहीं देना है तो मत दे। लेकिन इस तरह की जो गतिविधि होती है, जो जो प्ले खेल रही है, ये गलत है। अब मान लीजिए कि जो बच्चे कल उनको नहीं दिखा, जिनका ज़्यादा नंबर है, उनको आज दिखेगा तो वो तो खुश होंगे। बात सही है कि जब भी किसी व्यक्ति को थोड़ा अच्छा माहौल फील मिलता है या कुछ हासिल होता है तो व्यक्ति खुशी होता है, मैं मानता हूँ। लेकिन जो बच्चे को कल दिखा दिया गया था, अगर उनका आज हट जाता है तो फिर वो बच्चे के ऊपर क्या बीतेगा, ये सोचे हैं आप कभी? नहीं सोचे हैं ना। तो आप सभी लोगों से नर्म निवेदन है, प्लीज़ आप सभी लोग जितने भी लोग हैं जो कल भी चेक किए थे और नहीं भी चेक किए थे, आप सभी लोग जाकर एक बार लॉगिन करें, चेक करें और क्या परिवर्तन हुआ है कि नहीं हुआ है। यह सवाल मेरा है आप सभी लोगों के ऊपर। आप सभी लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि क्या कॉलेज चेंज हुआ है या जिन बच्चों को कल कॉलेज मिला था उनका कॉलेज हट गया है। तो आप सभी लोगों से निवेदन है जितना जल्दी हो आप सभी लोग लॉगिन कर ले, क्योंकि मे भी फिर कहीं साइट में दिक्कत ना आ जाए और फिर प्रॉब्लम होगी, क्योंकि आज से आपके एडमिशन की प्रक्रिया चालू है और अभी तक जो है बोर्ड ने किसी तरह की कोई जो है नोटिस जारी नहीं किया है। साथ ही साथ यह बात कहना चाहूंगा कि एडमिशन करवाने से पहले आप सभी लोग जिस कॉलेज में आपको आवंटित किया गया है उस कॉलेज में अगर नज़दीक है तो जाकर वहां पर सारी प्रक्रिया को समझ ले, सारी चीज़ों को समझ ले तो ही एडमिशन के लिए जाए, नहीं तो फिर नहीं जाए, क्योंकि फिर जाएंगे फिर आपको दोहरा देंगे, फिर बोलेंगे ये डॉक्यूमेंट चाहिए वो डॉक्यूमेंट चाहिए। इसलिए जो है साफ तौर पर आपका इंटीमेशन लेटर में लिख दिया गया है कि सबसे पहले आप जाएं वहां पर, सारी प्रक्रिया को समझ ले तब एडमिशन के लिए जाए, क्योंकि आपके एडमिशन के लिए पाँच दिन चार दिन दिए गए हैं, आज से फिर भी तो चार दिन है ना, तेईस तक है, तो आप करवा सकते हैं कभी भी। लेकिन जो भी चीज़ें हैं वो उपस्थित है। कल मैंने कल मैंने आपको डॉक्यूमेंट के बारे में बता ही दिया है कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे। अगर नहीं है तो उपाय कर ले भाई, सारी बातों को समझ ले तो ही कॉलेज आए। पहले आप सभी लोगों से मेरा सवाल यह है कि आप सभी लोग लॉगिन करके चेक करें और क्या चेंज हुआ है कि नहीं हुआ है आप मुझे बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट स्टूडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।